हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जितनी भी वीडियोज मैं अपलोड करूं आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंचे। और अगर आप bank Nifty, Nifty, fin Nifty के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, बेसिक्स और टेक्निकल्स को लर्न करना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जहां पे लाइव मार्केट के अंदर मैं एक से दो demo call free of cost provide करता हूं। बात करेंगे मल्टीपल शेयर्स की। सबसे पहली कंपनी आती है हमारी लिस्ट में पीटीसी इंडस्ट्रीज। सात हजार बावन रुपये पे जाके स्टॉक की क्लोजिंग है, ऑलमोस्ट एक परसेंट के आसपास का उछाल। यहाँ पे अगर आप देखें तो 7500 के आसपास तक के लेवल्स को इंट्राडे में टच किया और उसके बाद से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, जो कि एक परसेंट की ही तेजी के साथ क्लोजिंग देते नजर आया है पीटीसी इंडस्ट्रीज। पाँच दिन में एक दशमलव एक नौ परसेंट की तेजी है और एक महीने में अगर हम देखें तो साढ़े सोलह परसेंट के आसपास का उछाल ऑलमोस्ट पीटीसी इंडस्ट्रीज में देखने को मिला है। छह महीने की बात करें तो 76.61% की तेजी, एक साल में एक सौ उनतीस परसेंट के रिटर्न्स हैं और पाँच साल की बात करें तो भी एक सौ उनतीस परसेंट के रिटर्न्स हैं, क्योंकि लिस्टिंग जो थी पीटीसी इंडस्ट्रीज की ऑलमोस्ट 9 जून 2023 को तीन हज़ार सत्तर रुपये पे हुई थी और वहां से लेके अभी तक स्टॉक ने अपने मैक्सिमम रिटर्न्स ऑलमोस्ट मोटे मोटे तौर पे देखें तो एक साल भी नहीं हुआ है, ऑलमोस्ट आठ महीने के आसपास का समय हुआ है और इसमें 130% के रिटर्न्स पीटीसी इंडस्ट्रीज बनाकर दे चुका है। अपडेट की बात करें तो PTC Industries stock surges over four percent after Dassault deal, यानी कि डसॉल्ट राफेल जो है आप लोगों को नाम सुना भी होगा, तो यहाँ पे एक बड़ी डील होती नजर आ रही है। PTC Industries subsidiary Aerolloy Technology signs purchase agreement with Dassault Aviation. तो यहाँ पे काफ़ी तेजी जो है पीटीसी इंडस्ट्रीज के अंदर देखने को मिल सकती है और डसॉल्ट एविएशन के साथ में एक परचेज एग्रीमेंट यहाँ पे साइन किया है। Aerolloy Technologies Limited and Dassault Aviation entered in a multi-year agreement for the supply of titanium casting parts made in India. As per the media statement, Aerolloy will produce the full range of titanium casting parts for the Rafale multi-role fighter aircraft and the Falcon business jet program. तो ऐसे में पीटीसी इंडस्ट्रीज के अंदर तेजी देखने को मिल सकती है और डायरेक्टर जो है, एमडी जो है और चेयरमैन जो, उनका बयान है कि we are eager to leverage our capabilities to support the growing requirement of the various aircraft in Dassault Aviation. और ऐसे में पीटीसी इंडस्ट्रीज के अंदर जो है शॉर्ट टर्म के अंदर काफ़ी अच्छी तेजी हमें देखने को मिल सकती है।
पोर्टफोलियो की बात करें तो PTC Industries Limited manufactures metal components for critical and super critical applications for industries like defence, oil and gas, liquefied natural gas, ships and marine etcetera. तो उनके लिए सारे प्रोडक्ट्स बनाती नजर आ रही है। मार्केट कैप 9,728 करोड़ का है और फेस वैल्यू जहाँ दस रुपए की है, मेरे हिसाब से हो सकता है कि वैल्यूएशन जो है प्राइस के हिसाब से काफ़ी हाई हो चुकी है, तो कंपनी स्प्लिट देने की सोच सकती है आने वाले दिनों में। रिटर्न ऑन कैपिटल 11.8% का है, रिटर्न ऑन इक्विटी 12.2% की और 50 डेज मूविंग एवरेज के हिसाब से अगर आप देखें तो स्टॉक का वैल्यूएशन अभी हाई है, छः हज़ार एक सौ चौंसठ रुपये के आसपास 50 डेज मूविंग एवरेज है और अभी स्टॉक का करंट प्राइस ऑलमोस्ट सात हज़ार रुपये के आसपास है। बासठ सौ रुपये के आसपास अगर मिलता है स्टॉक तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी स्टॉक को बाई ऑन डिप करने की। सितंबर क्वार्टर के अंदर कंपनी का प्रॉफिट 15.68 करोड़ रहा, जो कि ईयरली बेसिस पे और क्वार्टरली बेसिस पे दोनों ही जगह पे डिक्लाइन होता नजर आया था। बात करें अगर सेल्स ग्रोथ की तो लास्ट वन ईयर की सेल्स ग्रोथ है 27% की, प्रॉफिट ग्रोथ 99% का, सीएजीआर पाँच साल का 110%, तीन साल का 175% और एक साल का 185% के आसपास का है। रिजर्व सितंबर क्वार्टर के हिसाब से तीन सौ सत्तावन करोड़ के हैं और कर्जा एक सौ चौरासी करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स के पास जो है जनवरी का भी डाटा आ चुका है। अगर आप देखें तो जनवरी क्वार्टर के अंदर कोई भी चेंजेस प्रीवियस क्वार्टर के अंदर भी जो दिसंबर में भी जो नंबर्स थे दिसंबर महीने में वो भी एज इट इज थे प्रमोटर्स की होल्डिंग, और अभी भी जनवरी 2024 का डाटा भी सामने आ गया है पीटीसी इंडस्ट्रीज का, जिसके अंदर भी कोई चेंजेस हमें नहीं देखने को मिल रहे हैं होल्डिंग्स के अंदर। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो बजाज फाइनेंस लिमिटेड, जो कि एक एनबीएफसी सेक्टर से बिलोंग करती कंपनी है और सात हज़ार तीन सौ सड़सठ रुपये पे लास्ट क्लोजिंग है। एक रिपोर्ट आई है यहाँ पे जेफरीज की तरफ से, पाँच दिन में पाँच परसेंट की करेक्शन है, एक महीने में तीन परसेंट, छः महीने की अगर बात करें तो पॉइंट सेवन जीरो परसेंट के आसपास की करेक्शन है। ऊपरी स्तर पर आप देखें आठ हज़ार रुपये के लेवल से करेक्ट होकर स्टॉक पहले ही सात हज़ार रुपये के लेवल पे आता, बीच में थोड़ी सी रिकवरी जरूर देखने को मिली है। एक साल की बात करें तो बाईस परसेंट के आसपास के रिटर्न्स हैं और पाँच साल में देखें तो वन एटी नाइन परसेंट की तेजी है। मैक्सिमम रिटर्न्स देखें तो वही एक लाख अट्ठाईस हज़ार परसेंट के रिटर्न्स बजाज फाइनेंस ने अभी तक अपने मैक्सिमम रिटर्न्स में इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। अपडेट की बात करें तो जेफरीज की तरफ से एक अपडेट है कि Jio Financial taking balanced approach see limited risk for Bajaj Finance banks Jefferies. तो जेफरीज का बयान है कि जो टारगेट है बजाज फाइनेंस के लिए वो है नौ हज़ार चार सौ सत्तर रुपये का। The standalone entity is valued at 5.4 times March 2026 price to book value. It said Jefferies did not offer a target for Jio Financial Services. उन्होंने बजाज फाइनेंस के लिए टारगेट दिया है, जबकि जियो फाइनेंशियल सर्विसेज के लिए कोई टारगेट नहीं दिया है। और अभी बजाज फाइनेंस के क्वार्टरली नंबर्स आने बाकी है, जबकि जियो फाइनेंशियल सर्विसेज अपने क्वार्टर के नंबर ऑलरेडी पेश कर चुकी है। Jefferies in its latest note said the management of Jio Financial Services Limited is focused on consumer loans, both secured and unsecured, and supply chain finance. The NBFC has expanded its client base in insurance broking to 27 and is ramping up its payment bank and payment Platforms, Jefferies said, adding that it sees Jio Financial Services taking a balanced approach to growth. यानी कि जियो फाइनेंशियल सर्विसेज जो है एक बैलेंस अप्रोच का सहारा ले रहा है अपनी ग्रोथ के लिए, जबकि बजाज फाइनेंस के अंदर थोड़ा सा लिमिटेड रिस्क जो है SHORT TERM के अंदर देखने को मिल सकता है। क्वार्टरली नंबर्स जो फाइनेंशियल सर्विसेज के ठीक ठाक देखने को मिले, बजाज फाइनेंस के हालांकि अभी आने बाकी हैं। नेक्स्ट स्टॉक की बात करें तो KPIT technologies, technology, technology sector के अंदर काफ़ी कमाल की कंपनी है। टाटा टेक्नोलॉजीज जैसे है वैसे ही केपीआईटी ने भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। बीते सालों के अंदर पंद्रह सौ चालीस रुपये पे लास्ट क्लोजिंग हुई है। एक महीने से स्टॉक में कोई खास मोमेंटम नहीं है, तीन परसेंट के आसपास की ही तेजी है, करेक्शन में रहा स्टॉक, कंसोलिडेशन में है और बीते छः महीने में अगर आप देखें तो चवालीस परसेंट के आसपास की तेजी है। ग्यारह सौ रुपये के जब लेवल्स दिए थे मैंने नाइन हंड्रेड के लेवल से कि साढ़े ग्यारह सौ तक के लेवल्स देखने को मिलेंगे और साढ़े ग्यारह सौ के लेवल को टच करने के बाद स्टॉक ने ऑलमोस्ट पंद्रह सौ अस्सी तक के लेवल्स दिखाए, जो कि स्टॉक का हाई तो ऑलमोस्ट सोलह सौ चालीस के आसपास का है। तो करेक्शन में है स्टॉक, खरीदारी करने का मौका अभी भी है। एक साल में एक सौ बाईस परसेंट के रिटर्न्स हैं, हालांकि पाँच साल की बात करें तो तेरह सौ परसेंट के रिटर्न्स KPIT technologies already investors को बनाकर दे चुका है और मैक्सिमम रिटर्न्स भी तेरह सौ सत्रह परसेंट के हैं। छब्बीस अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को एक सौ आठ रुपये के आसपास लिस्टिंग थी, जो कि आज ऑलमोस्ट पंद्रह सौ चालीस रुपये के आसपास ये स्टॉक आ चुका है। कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो बयालीस हज़ार दो सौ चौवन करोड़ का मार्केट कैप है। क्वार्टर थ्री की अर्निंग्स हालांकि अभी आनी बाकी है। Return on capital thirty percent, return on equity twenty five percent, P eighty six का है जो कि थोड़ा सा हाई जरूर है, फेस वैल्यू दो दस रुपये के आसपास की है और फिफ्टी डेज मूविंग एवरेज के हिसाब से स्टॉक का प्राइस होना चाहिए साढ़े चौदह सौ रुपये और अभी स्टॉक का करंट प्राइस जो है ऑलमोस्ट पंद्रह सौ पचास रुपये के आसपास का है। शेयर होल्डिंग पैटर्न पे जाने से पहले अगर इसके क्वार्टरली नंबर्स देखें हम तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट सितंबर क्वार्टर के अंदर दो सौ चालीस करोड़ था, जो कि ईयरली एंड क्वार्टरली दोनों ही जगह पे इंप्रूव होता नजर आया। कंपनी काफ़ी हद तक पॉजिटिव नंबर्स पेश करती नजर आ रही है पिछले क्वार्टर्स में और रिजर्व कंपनी के पास पंद्रह सौ छियासी करोड़ के हैं, कर्जा तीन सौ छिहत्तर करोड़ के आसपास का ही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो दिसंबर क्वार्टर के अंदर यहाँ पे अगर एक और चीज़ देखें कि एफ आईज ने अपना स्टेक इंक्रीज कर दिया है, डी आईज का स्टेक कम हुआ है, पब्लिक का स्टेक कम हुआ है, तो एफ आई जो है केपीआईटी को लेके बुलिश है क्वार्टर थ्री के अंदर और प्रमोटर्स का स्टेक एज इट इज है thirty nine point four seven percent KPIT technologies के अंदर। तो तीनों ही कंपनियां काफ़ी कमाल की है, लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा मुनाफा कंपनीज बनाकर दे सकती हैं। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो आप इनका वेट एंड वॉच का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा और अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है अपडेट्स के लिए और ट्रेडिंग के लिए तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।